हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मंचूरियन। आज हम जो मंचूरियन बनाएंगे ग्रेवी वाली बनाएंगे और पत्ता गोभी मंचूरियन बनाने वाले हैं। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। वीडियो पसंद आए तो एक थम्स अप ज़रूर दे। तो सबसे पहले यहाँ एक बोल लेंगे और इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी। आप चाहें तो इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं या फिर मिक्सी में थोड़ा सा इसे पीस के भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसे चॉपर में कट करके लिया है। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप मिक्सी में भी इसे थोड़ा सा पीस के ले सकते हैं, लेकिन मिक्सी पूरा पेस्ट नहीं बनाएंगे हम, इसको थोड़ा सा दरदरा बना लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। तो आप बिना प्याज के भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर दो चम्मच के करीब बारीक कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ और एक छोटी चम्मच पिसा हुआ अदरक का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट। अब ये सब आप काट के भी ले सकते हैं, अदरक और हरी मिर्च आप चाहें तो पेस्ट भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो मैं यहाँ पर सिर्फ पत्ता गोभी और प्याज से बनाने वाली हूँ। अगर आपको मिक्स veg manchurian देखना है तो इसकी रेसिपी मैंने पोस्ट की, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर और मैदा। तो मैंने जितना कॉर्नफ्लोर लिया है उतना ही मैदा लिया है। मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और दो चम्मच मैदा लिया है। अब इसमें हम डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर। तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्ची जो पेस्ट लिया वो थोड़ा तीखा वाला है, तो यहाँ पर लाल मिर्ची मैं थोड़ी सी ले रही हूँ, आधी छोटी चम्मच के करीब। अगर आपको थोड़ा सा स्पाइसी और बनाना है तो आप यहाँ पर मिर्ची का जो पाउ-, मिर्ची पाउडर है उसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इससे पहले हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, पहले पानी नहीं डालेंगे। अगर सूखा सूखा लगेगा तो इसमें हम थोड़ा सा चार से पाँच चम्मच तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। देखिए मैंने मिक्स कर लिया है पहले और इसमें मैं थोड़ा सा तीन से चार चम्मच के करीब पानी डाल रही हूँ। पानी डालने से बाइंडिंग में प्रॉब्लम, अ, जो होती है, नहीं दरदरा सा सूखा सूखा सा लग रहा है, वो ख़त्म हो जाएगी। हम इस तरीके से थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर सब्जियों को मैंने थोड़ा सा मोटा कट करके लिया है, बारीक कट किया है, लेकिन इतना भी नहीं किया कि इसका सारा पानी निकल जाए। आप क्या करें, जब मंचूरियन बनाते हैं तो सब्जियों का पानी निकाल के आप फेंके नहीं, उसे उसमें ही रहने दें। थोड़ा सा मोटा कट करके लें। तो देखिए इस तरीके से हम बॉल बना लेते हैं और ये हमारे सारे बॉल बन के तैयार हो गए हैं। और मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे बनाए, आपको जैसा पसंद हो आप बड़े साइज़ के भी बना सकते हैं। अब इसे हम गरम तेल में फ्राई करेंगे। तेल को मैंने अच्छा गरम कर लिया है और इसे अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें तल लेना है और फ्लेम को हाई टू मीडियम ही रखें।
ज़्यादा स्लो भी ना करें, नहीं तो तेल सोख लेगा और ज़्यादा हाई भी ना करें, नहीं तो अंदर से पकेगा नहीं। तो इस तरीके से आप घुमाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लें। तो देखिए हमारे बॉल्स फ्राई हो गए हैं, अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसकी हम ग्रेवी बनाएँगे। आप देख सकते हैं बॉल हमारे बहुत अच्छे फ्राई हो गए हैं। तो इसे रखते हैं साइड में। अब इसकी ग्रेवी तैयारी करेंगे। तो ग्रेवी के लिए मैंने यहाँ पर तेल लिया है। तेल थोड़ा सा ही लेंगे, ज़्यादा नहीं चाहिए, एक से दो चम्मच के करीब। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ अदरक, एक छोटी चम्मच और बारीक कटा हुआ प्याज। मैंने यहाँ पे दो चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। इसी के साथ थोड़ी सी शिमला मिर्च, ये भी मैंने बारीक कट करके लिया है। और इसे हम हाई फ्लेम पर पका लेंगे। यहाँ पर आप फ्लेम को हाई रखें, हमें ज़्यादा नहीं पकाना है इस, इसे हमें थोड़ा सा क्रंच रखना है, इसलिए मैंने हाई फ्लेम पर इसे पकाया है। अब इसमें थोड़ा सा हम बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। तो नमक यहाँ पर थोड़ा सा कम डालेंगे क्योंकि अभी इसमें हम सॉस भी ऐड करने वाले हैं। अब इसमें हम डालेंगे विनेगर। तो मैंने यहाँ पर दो छोटी चम्मच विनेगर लिया है और दो चम्मच सोया सॉस, दो चम्मच रेड चिली सॉस और चार चम्मच टमाटो केचप लिया है। और इसी के साथ इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा हॉट चिली सॉस है मेरे पास, मैं वो डाल रही हूँ। और इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और मैंने यहाँ पर चिली सॉस दो तरीके के लिए है, अगर आपको तीखा थोड़ा कम पसंद हो तो आप यहाँ पर चिली सॉस की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच कॉर्नफ्लोर को चार से पाँच चम्मच पानी में घोल लिया है और अब इसे हम इसमें डाल देंगे। हमें कॉर्नफ्लोर को अच्छा घोल बना के तैयार कर लेना है, उसके बाद ही डालें, गांठें नहीं रहनी चाहिए। और कॉर्नफ्लोर डालने के बाद इसे भी थोड़ा सा पका लें। देखिए कुछ इस तरीके से हमें पका के तैयार कर लेना है। इसको पकने में एक से आधा मिनट लगेगा, चलाते हुए पकाएं। जब कॉर्नफ्लोर अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए, पक जाए, फिर इसमें हम पानी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा कप के करीब पानी लिया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और हमें अभी जो मंचूरियन के बॉल बनाए हैं उसे भी पकाना है। तो पानी यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा लीजिए और ग्रेवी में जब बॉयल आ जाए उसके बाद हम इसमें जो बॉल हमने फ्राई किए वो डालेंगे। अब देखिए ग्रेवी पक थोड़ी सी पकेगी तो गाढ़ी होगी, तो यहाँ पर पानी थोड़ी सी अब बढ़ा के ही डालें। मंचूरियन बॉल डालने के बाद इसे एक से दो मिनट तक हम खुले में ही पका लेंगे, बॉयल होने देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। और ये हमारी सब्जी बन के तैयार हो गई है मंचूरियन। तो आप इस तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और आप इसे ठंडा करके खाएंगे तो भी ये सॉफ्ट रहेगा, बिल्कुल हार्ड नहीं होगा। मैंने जिस तरीके से बताया, अगर इस तरीके से आप बनाते हैं ना, आपके मंचूरियन कभी भी ख़राब नहीं होंगे। आप मिक्स वेजिटेबल वाले भी ऐसे बना सकते हैं, पत्ता गोभी वाले भी ऐसे बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.